नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे टेक्निकल अप्लाइसी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम LG के विंडो AC की unboxing करेंगे और इसकी आपको installation करना बताएंगे, कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों का शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, यहाँ पे हमने कवर को ओपन कर लिया है और इसके अंदर में क्या क्या साथ में मिलेगा वो भी आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे और समझाएंगे कैसे उसका आप यूज़ करना है, जो जो पार्ट्स मिलेंगे कहाँ कहाँ पे यूज़ होंगे, सभी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दूंगा और आपको फिट करना भी सिखाऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कि इसके जो कवर है उसमें इसके फ्रंट ग्रिल दी होती है और भी सामान इसके साथ में मिलेगा। और क्या क्या हमें इसके साथ मिलेगा आप वीडियो के साथ बने रहिएगा। ये दोस्तों थर्मोकोल की पैकिंग में ये बहुत अच्छी पैकिंग करके इन्होंने फ्रंट ग्रिल इसमें दी हुई है ताकि जो हमारी जो ग्रिल है बिल्कुल सेफ रहे, बिल्कुल सेफ्टी से हम इसको इस्तेमाल कर सकें। तो कोई भी इसमें स्क्रैच वगैरह या बिल्कुल नहीं होता क्योंकि पैकिंग जो है काफ़ी अच्छी दी होती है। और इसमें इसके साथ हमें एक लिफाफा मिलेगा पॉलीथिन, जिसमें और भी सामान मिलेगा, आपको दिखाएंगे आगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसी। तो इसमें यहाँ पे जो फ्रंट है, यहाँ पे इसका जो ग्रिल का जैक होता है वो लगता है यहाँ पर। और यहाँ पे हमें कुछ एक पॉलीथिन मिला है, इसका भी आपको मैं आगे समझाऊंगा क्या क्या इसका वर्क है, इसमें हमें क्या क्या मिलता है। तो वीडियो के साथ पूरा बने रहिएगा। तो इस कवर को हम ओपन करेंगे पैकिंग को, और पैकिंग को ओपन करने पे हम दे-, देखेंगे इसमें से क्या मिलेगा। तो इसमें दोस्तों इंसुलेशन दी हुई है इन्होंने। इंसुलेशन का कहाँ इस्तेमाल करना है वीडियो में आगे आपको समझाऊंगा अभी, और देखेंगे कहाँ इसका इस्तेमाल करते हैं। और दोस्तों इसमें चार इंसुलेशन की लेंथ दी हुई है, दो अलग साइज़ की है और दो अलग साइज़ की है। इसके साथ ही हमें यहाँ पे ड्रेन ट्रे मिलती है और यहाँ पे इसके साथ हमें एक पैकिंग मिलती है। इसमें स्क्रू लग रहे हैं और स्क्रू को हम खोल के चेक करेंगे कौन से स्क्रू है इसमें। तो इस पैकिंग को ओपन करेंगे और यहाँ से भी हमें जो स्क्रू है वो मिलेंगे और स्क्रू को हम आगे इस्तेमाल भी करेंगे, कहाँ कहाँ इसको इस्तेमाल करना है। और ये इंसुलेशन है, इसकी पैकिंग भी आपको मैं दिखाऊंगा आगे कैसे कैसे इसको देना है और कहाँ कहाँ इस्तेमाल होगी ये। तो इसके साथ ही इसके बाद हम इसकी जो फ्रंट ग्रिल है उसको भी ओपन करेंगे। तो ये इसमें स्क्रू मिले हमें और यहाँ पे इस ग्रिल को हम चेक करेंगे कहाँ कहाँ इसका जो जैक वगैरह दिया होता है और पूरी डिटेल में आपको समझाऊंगा कैसे इसका जो फ़िल्टर है हम बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे ऊपर इसके आप देख सकते हैं कि जो कंट्रोल पैनल है यहाँ ऊपर दिया हुआ है। तो कंट्रोल पैनल के बैक साइड यहाँ पे जैक है, जो मैंने आप पहले आपको दिखाया था एसी में जैक लगना है, वो जैक इसमें इंस्टॉल हो जाएगा। तो दोस्तों आगे इसका जो फ़िल्टर है वो भी निकालना सिखाऊंगा। बहुत ही अच्छा एसी है, काफ़ी अच्छी इसकी कूलिंग भी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे स्लॉट दिया होता है, इसको हम यहाँ पकड़ के यहाँ पे ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। तो ऐसे इसका जो फ़िल्टर है आगे बाहर निकाल सकते हैं और धो के दोबारा लगा सकते हैं। तो ऐसे आप इसके जो है फ़िल्टर का जाली है वो साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे स्लॉट दिए होते हैं, इसमें स्लॉट में फ़िल्टर हमारा फंस जाएगा और ऊपर हम ऊपर की तरफ हम प्रेस कर देंगे तो इसका जो फ़िल्टर आसानी से फिट हो जाएगा। तो ऐसे इसका फ़िल्टर हम लगा सकते हैं और निकाल सकते हैं।
तो बहुत ही सिंपल है और आगे से प्रेस करोगे हल्का सा तो बंद हो जाएगा। तो ये इसकी दोस्तों ग्रिल थी। तो इसके बाद हम जिसका जो आउटर है उसको फिट करना सिखाएंगे, आप कैसे इसको फिट कर सकते हैं। और इसके साथ ही में जो जो पार्ट और भी मिलेंगे वो भी आपको हम समझाते जाएंगे। तो काफ़ी अच्छी इसकी जो ग्रिल है। और यहाँ पे हम इस एसी को, इसके आउटर को फिट करेंगे। तो इसके एसी को आउटर से कैसे बाहर निकालना है वो भी आपको समझाऊंगा। पहले हम थर्मोकोल से एसी को अलग कर लेंगे। इसके साथ में एक और पैकिंग मिलती है, इसमें रिमोट वगैरह मिलता है। तो इसको हम चेक करेंगे इसमें इसके साथ हमें क्या-क्या मिला है। इस पैकिंग को ओपन करेंगे, देखेंगे इसमें हमें क्या-क्या मिलता है। और यहाँ पे ऑपरेशन मैनुअल जो कैसे इस्तेमाल करना है उसकी बुक मिलेगी, और एसी का रिमोट और स्टैंड हमें साथ में मिलता है और साथ में सेल मिलेंगे। तो इसकी जो बुक है उसको आप अच्छे से पढ़कर पूरा इस्तेमाल करना इसको आप सीख सकते हैं। तो पूरी डिटेल उसमें दी होती है। तो इसके बाद दोस्तों इसका जो आउटर है उसको हम बाहर निकालेंगे और थर्मोकोल से पहले इसको एसी को उठा लेंगे और उठाने के बाद एसी को आउटर से बाहर निकालेंगे। और दोस्तों इसके साइड पे स्क्रू वगैरह लगे होते हैं, उन सभी स्क्रू को हमने स्टेप बाय स्टेप खोल लेना। यहाँ पे एक देख सकते हैं स्क्रू लगा है और एक दूसरी साइड लगा होता है और पीछे साइड भी तीन स्क्रू लगे होते हैं। तो पांचों स्क्रू को हम खोल लेंगे। उसके बाद ये आउटर से एसी जो है बाहर आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी एक स्क्रू दिया है और एक ऊपर दिया है और एक राइट साइड यहाँ पे भी दिया हुआ है। सभी स्क्रू को हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से ओपन कर लेंगे। और उसके बाद आपको मैं एसी को बाहर निकालना भी सिखाऊंगा कैसे आप इसको आउटर से बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो स्क्रू वगैरह वो लड़का खोल रहा है। तो सभी स्क्रू खोलने के बाद इसको हम बाहर निकालेंगे। बहुत ही दोस्तों सिंपल है इसको फिटिंग करना। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे इसको ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों का शेयर करें। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई हम आपको ज़रूर देंगे। तो यहाँ पे सभी हमने स्क्रू को ओपन कर लिया है, खोल लिया है। और हम क्या करेंगे, एक साइड आगे से एक लड़का इसको खींचेगा और एक हम पीछे से हाथ डाल के इसको खींचने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे हम दोस्तों एक आगे से और एक लड़का पीछे से इसको खींचेगा और ये आउटर से बाहर निकल जाएगा। तो थोड़ा सा दोस्तों स्टार्टिंग में हार्ड होता है, एक बार अगर एसी आगे की तरफ चला गया तो बाकी आसानी से निकल जाता है। तो इसको हिला हिला के आपको निकालना पड़ेगा, ज़्यादा भी नहीं हिलाना है, बस जितना आप हल्का फुल्का हिला के उस एसी को हमने बाहर निकालने की पूरी कोशिश करनी है। तो यहाँ पे हम काफ़ी कोशिश कर रहे हैं बाहर निकालने की, लेकिन थोड़ा सा जो नया एसी होता है वो कई बार हार्ड भी होता है और निकलता नहीं है। तो यहाँ हम स्क्रू ड्राइवर की मदद लेंगे और उसके थोड़ा सा बैक साइड से हल्का सा उसको पुश दे देंगे। नीचे की तरफ से हम पेचकस को लगाएंगे।
और आउटर को अलग करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हाथ डालने की स्पेस बिल्कुल नहीं है और पेचकस डाल के हम इसको आगे की तरफ प्रेस कर देंगे, तो जिससे हमारा एसी थोड़ा सा आगे हो जाएगा। तो उसके बाद हाथ डालने की हमें जगह मिल जाएगी, तो हमारा जो एसी ऐसे बाहर निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप आउटर को बाहर निकाल सकते हैं। तो आउटर हमारा बाहर निकल चुका है। उसके बाद हम इसको विंडो में फ़िट करेंगे। फिट करने का प्रोसेस आपको समझाऊंगा कैसे आपने इसको फिट करना है। तो आउटर को हमने यहाँ से उठा लिया है और इसके विंडो के अंदर इंस्टॉल करेंगे। और सिंपल हमने थोड़ा सा इसको हल्का सा बाहर की तरफ रखना है अपनी साइड, और बाकी एसी को जो कवर है इसका उसको बैक साइड जाने देना है। और आगे की तरफ हमने इतनी रखनी है कि इसकी जो ग्रिल है, जो फ्रंट ग्रिल होती है एसी की, उसको हम आसानी से लगा सके और निकाल सके, क्योंकि हमने बार बार सर्विस भी करनी है और फ्रंट ग्रिल होती है उसको निकालना पड़ता है, लगाना पड़ता है। तो उस हिसाब से हम एसी को एडजस्ट करेंगे कि एसी के जो ग्रिल है वो बाहर हमारी साइड ही रहे, आसानी से उसको लगा सके और निकाल सकें। तो यहाँ पे हमने इसका जो डिमेंशन लिया और यहाँ पे नए सुराख इसमें करने पड़ेंगे हमें, क्योंकि पुराने सुराख में इसकी सेटिंग नहीं आ रही है। तो यहाँ पे नीचे साइड हमने चार स्क्रू लगा दिए हैं और इसी साइड भी हमने नए स्क्रू निकाल लगा दिए हैं। यहाँ पे हमने सेंटर पंच की मदद से आउटर में शेक कर लिए हैं, तो जिससे इसकी जो फिटिंग है अच्छे से हो जाएगी और स्क्रू तीन स्क्रू एक साइड और नीचे वाली साइड चार स्क्रू हमारे फिट हो जाएंगे। तो दो साइड से स्क्रू लगाओगे तो आपका काम हो जाएगा, अगर आपकी विंडो बड़ी है तो। अगर पूरी पूरी साइज़ की है फिर आप चारों साइड में आप स्क्रू लगा सकते हैं। अगर विंडो बड़ी है तो आप राइट साइड में स्क्रू लगाएं, लेफ़्ट साइड को छोड़ दें, क्योंकि राइट साइड इसका ज़्यादा वजन होता है, क्योंकि कंप्रेशर होता है। तो हम राइट साइड को हम स्क्रू लगाएंगे और नीचे वाली साइड स्क्रू लग जाएंगे, इससे हमारा जो एसी है वो फिट हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों हमारे एसी का जो आउटर फिट हो चुका है। इसके बाद हम एसी को इंस्टॉल करेंगे और एसी को जब आउटर में डालेंगे तो अपने दोनों साइड को बराबर रख के ही अंदर डालना है, ना एक साइड को आगे पीछे नहीं रखना, बिल्कुल बराबर करके ही अपने एसी को अंदर डालना है। तो एसी आसानी से अंदर चला जाएगा। तो ऐसे दोस्तों हमारा जो एसी है आसानी से हमारा फिट हो जाएगा। तो इसके बाद इसकी जो फ्रंट ग्रिल है उसको लगाएंगे। तो ऐसे दोस्तों हम मेहनत करते हैं और वीडियो बनाते हैं, हमारी वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें। और इसकी दोस्तों जो बाकी साइड जो ओपन रहेगी उसको भी हम कवर करेंगे। और ये साथ में हमें जो ट्रे मिलती है ड्रेन ट्रे, इसको कहाँ पे लगाना है वो आपको समझाऊंगा आगे मैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक नोज़ल दी होती है, इसको बंद किया होता है, यहाँ पर एक सुराख दिया है इसी के अंदर, इसको रबड़ से बंद करते हैं। इसको रबड़ को हम बाहर निकाल देंगे, उसके इसमें हम इसकी ड्रेन ट्रे को फिट कर देंगे। तो कैसे फिट करना है आगे आप देखते रहिए, वीडियो के साथ बने रहिएगा।
सिंपल आपने हल्का सा एसी को ऊपर उठाना है तो इसमें इस ट्रे को इंस्टॉल कर देना है। बाकी तो एसी में इतनी जगह होती है, आसानी से ट्रे लग जाती है, नहीं तो आप थोड़ा सा उठाकर इसको ऐसे फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके साथ स्क्रू भी आते हैं और साइड में स्क्रू लगाने की जगह दी होती है, वहाँ पे आप स्क्रू कसते हैं और ये हमारी ट्रे है वो फिक्स हो जाएगी। तो इस पर आप आगे पाइप वगैरह लगा के इस नीचे बाल्टी वगैरह रख सकते हैं, जिसमें पानी इसका आता रहेगा, क्योंकि जब एसी चलेगा तो पानी भी आएगा। तो इसके बाद हम इसकी जो फ्रंट ग्रिल है उसको लगाएंगे। ये जो जैक मैंने आपको बताया था इसको सामने की तरफ फिट कर देंगे और फिट करने के बाद इसके जो फ्रंट ग्रिल को हम फिट करेंगे। उससे पहले हम इसका ब्लोअर को एक बार घुमा के चेक कर लेंगे का जो कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, ब्लोअर इसका आसानी से घूम रहा है। उसके बाद इसको पहले ऊपर वाली साइड से लॉक लगाएंगे, उसके बाद नीचे वाली साइड से जो लेफ़्ट और राइट लॉक होते हैं उसको हम लगाएंगे। तो ऐसे जो हमारी जो फ्रंट ग्रिल है वो आसानी से फिट हो जाएगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद हमने राइट साइड के लॉक लगा दिए हैं और इसका लेफ़्ट साइड का लॉक भी लगाएंगे। तो फ्रंट ग्रिल हमारी जो है ओके हो जाएगी, फिट हो जाएगी। बहुत ही दोस्तों आसान है इन विंडो एसी को फिट करना। और इसके बाद दोस्तों हम इसकी फ्रंट ग्रिल को ओपन करेंगे, जहाँ से हम फिल्टर बाहर निकालते हैं। और इसके नीचे जो फ्रंट ग्रिल है इसको पूरा बाहर निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसके सामने जो है स्क्रू दिया होता है, उस स्क्रू को लगाएंगे तो हमारी ग्रिल है जो फिट हो जाएगी प्रॉपर तरीके से। तो ऐसे आप जो फ्रंट ग्रिल है उसको बाहर निकाल सकते हैं। यहाँ पे आप इसमें स्क्रू दिया होता है, इस यहाँ पे हम स्क्रू लगाकर ग्रिल को अच्छे से फिट कर देंगे। तो यहाँ पे हम स्क्रू लगाएंगे। तो सिंपल यहाँ पे स्क्रू लगाने के बाद ये अच्छे से हमारी जो है फिट हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारी जो ग्रिल है फिट हो चुकी है। उसके बाद इस जो फ्रंट ग्रिल को कैसे लगाना है, सिंपल हमने यहाँ पे इसको इसके अंदर इंस्टॉल करके हल्का सा प्रेस करेंगे और ये फिट हो जाएगी। बाहर भी हमने ऐसे निकालना है, हल्का बाहर की तरफ खींच के ऊपर की तरफ उठा लेंगे तो बाहर आ जाएगा और ऐसे लगाकर हम नीचे की तरफ प्रेस करेंगे जो ग्रिल हमारी फिट हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी जो फ्रंट ग्रिल है वो पूरी फिट हो चुकी है। और इसके बाद जो दोस्तों हमें इसके साथ जो इंसुलेशन मिली थी इसको कहाँ लगाना है, तो यहाँ पे दोस्तों इसके साइड में जो जगह दी होती है ग्रिल के साइड में जो जगह बच जाती है, यहाँ से एयर लीकेज होती है, वहाँ पे इस हम फोम को लगाकर अंदर की तरफ फिट कर देंगे। तो जहाँ जगह आपके बची हो साइड में कॉर्नर में, वहाँ पे हम इस फोम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऊपर वाली साइड में हम जो उसके गत्ते के साथ हमें थर्मोकोल मिलती है उसी को हम काट के यहाँ पे लगा दिया और ऊपर से टेपिंग भी कर दी है। तो ऐसे इसकी जो एयर लीकेज है बिल्कुल नहीं होगी यहाँ से। तो हमारी जो एसी है प्रॉपर तरीके से फिट हो चुका है। तो बहुत ही दोस्तों आसान है एसी को फिट करना। हमारी इस वीडियो को दोस्तों लाइक करें, दोस्तों का शेयर करें। Thanks for watching और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.